सर एक सवाल है कि क्या law of attraction एक धोखा है?
सवाल तो बहुत बढ़िया है, ये धोखा भी है और धोखा नहीं भी है। अगर आप, साफ सी बात है, अगर आप इस कप को कहने लगो ये कार है, ये धोखा है, तो ये धोखा है, कप है तो कप है। Law of Attraction को अगर सही तरीके से आप जान लें तो ये law of Attraction है। और जैसा आजकल law of Attraction का हमने एक तरह से हवा बना रखा, उसकी शेप बिगाड़ दी है, नए नए I mean training module, नए नए लोग आ रहे हैं विद ड्यू रिस्पेक्ट, हमने law of Attraction को कुछ ऐसा कर दिया है कि वो ऐसा लग रहा आम आदमी के लिए कि पता नहीं वो क्या चीज़ है।
सर आज आज की डेट में सभी लोग law of Attraction के पीछे भाग रहे हैं, तो उन्हें लगता है कि हम अगर कुछ चीज़ को law of Attraction के थ्रू हर चीज़ को अपनी लाइफ में ला सकते हैं, तो क्या ये चीज़ें इतनी क्विकली मिल जाती हैं लाइफ में?
अगर इसकी शर्तें हैं, साफ सी बात यह है कि अगर, अगर मुझे, मैं किसी जगह, किसी दुकान पे जा रहा हूँ और मुझे कोई चीज़ खरीदनी है तो क्वालिफिकेशन तो मेरी भी होगी ना कि मेरे पास क्या उतने पैसे हैं नहीं हैं। मान लेते हैं मैं किसी चीज़ को अट्रैक्ट करना चाहता हूँ तो मैं, मैं क्या उस अट्रैक्ट करने के लिए उसके पॉइंट ऑफ व्यू से वो आदमी हूँ, वो क्वालिफिकेशन मेरे पास है, या मैं ऐसे ही कहने लगूँ। मान लेते मैं ये कह रहा हूँ कि जी मोदी जी मुझे अपने, अपने ऑफिस में बैठा के मेरे साथ भी I mean मेरे से भी सलाह लें देश को कैसे चला जाए। मोदी जी तो इस काम को कर लेंगे, पर मोदी जी के पॉइंट ऑफ व्यू से क्या मैं वो आदमी हूँ? तो अगर मैं कहता रहूँ Modi ji is calling me, Modi ji is calling me, तो सवाल यह है कि क्या मैं उस पोजीशन के पॉइंट ऑफ व्यू से उसके लिए डिज़र्व करता हूँ? और डिज़र्व कैसे करेंगे ये चीज़ लोगों को पता नहीं है।
तो सर इसके लिए क्या किया जाए, क्योंकि ये तो आज हर तरफ यही सुनने में आ रहा है।
सबसे पहली बात यह है कि law of Attraction को पहले ये समझिएगा कि law of Attraction बिल्कुल एक नेचुरल फिनोमिना है। जैसे आप सांस लेते हैं वैसे ही हमारे जीवन में law of Attraction आता है। आपके पास बगैर मांगे आपको हवा मिल रही है, पानी मिल रहा है, रोशनी मिल रही है, धरती मिल रही है, आकाश मिल रहा है, अपॉर्चुनिटी मिल रही है, रिश्ते मिल रहे हैं, जीवन मिल रहा है, I mean शरीर मिल रहा है। इतना कुछ आपने अट्रैक्ट कर लिया। क्या इसके लिए किसी ट्रेनर के पास गए थे आप? नहीं गए थे ना, अपने आप मिल गया ना।
नहीं।
अब सवाल उठता है कि बाकी चीज़ों को अगर आप अट्रैक्ट करना चाहते हैं तो आपकी बीइंग के अंदर, आपके पर्सनालिटी के अंदर, आपके Subconscious Mind के अंदर कुछ एक गुण होने चाहिए।
बिल्कुल।
पहली तो बड़ी आपको ये समझना होगा कि law of Attraction को मारता कौन है। पहली चीज़ है आपके law of Attraction को बर्बाद करता है आपके अंदर का पड़ा हुआ जो आपके अंदर, आपके पास अमृत था।
हम्म।
मान लेते हैं आपके पास गंगा जल है एक बाल्टी, उस एक गंगा जल में आपको सिर्फ एक बूंद कीचड़ की डालनी होती है, वो बर्बाद हो गया, वो गंगा जल नहीं रहा।
जी। हम्म।
बिल्कुल यही हमारे माइंड के अंदर है।
ठीक बात है।
हमारा माइंड अगर क्लीन है पूरी तरह से तो बात ठीक है, लेकिन वहाँ तो पास्ट के पेनफुल मेमोरी पड़ी पड़ी है, वहाँ पर ट्रॉमा भरे पड़े, बचपन की यादें ख़राब पड़ी हैं, या बचपन में अब्यूज़ भरी पड़ी है, बचपन में सपने टूटे पड़े हैं, मुझे पूरा प्यार नहीं मिला, मुझे पूरी अपॉर्चुनिटी मिली मिली मुझे मुझे लोगों ने सताया है, ये सारे रेफरेंस पड़े हैं। इन रेफरेंस से आपके पास जो गार्बेज, जहाँ पर law of Attraction जहाँ से आना था वहाँ तो गार्बेज भरा पड़ा है। आप खुद सोचिए कि जिस घर में आप जा रहे हैं उस कमरे में अगर पहले से बदबूदार कीचड़ भरा पड़ा है तो आप रात काट लोगे वहाँ?
बिल्कुल नहीं।
नहीं कटेगी ना। तो इसका मतलब है कि पहले तो आप अपनी गार्बेज को, और ये दूसरा गार्बेज ये है कि फ्यूचर मेरा अनसर्टेन है जी, प्रेजेंट में मैं पता नहीं कौन हूँ, मेरी पहचान क्या है, मेरे लिए इंपॉर्टेंट क्या है, ये नहीं पता है। इतने गार्बेज के बाद आप ये कह रहे हैं कि now I am attracting money. भैया आप वो अट्रैक्ट करोगे जो आपके पास अभी अंदर है। मेरे घड़े में पानी है तो पानी निकलेगा, इस कप में पानी है तो पानी यहाँ निकलेगा, और इस कप में चाय है तो चाय निकलेगी।
बिल्कुल ठीक बात है।
ऐसा नहीं होगा कि कप में तो पानी है और इसमें से मैं चाय निकाल दूँ।
ये कोई मैजिक नहीं है मतलब।
कोई मैजिक नहीं है, सिंपल सी बात है।
हम्म।
एक बार अपने आप को क्लीन करना होगा, क्लीन करने के बाद फिर आप अपने चीज़ों को देखना शुरू करें कि आपकी रिक्वायरमेंट क्या है।
हम्म।
और रिक्वायरमेंट में भी ये है, पहली बात समझने की कोशिश करिएगा, जो अद्वैत सिद्धांत है इसके ऊपर मैं पूरी की पूरी एक वीडियो बनाऊंगा। संसार क्या है, संसार में माया यानी कि इल्यूज़न क्या है, संसार कैसे काम करता है। आपके बीच में जो आप आत्मा है और एक परम आत्मा यानी कि एक बड़ी बिग आत्मा को कह लीजिएगा, यानी कि जो यूनिवर्सल एनर्जी अद्वैत सिद्धांत में जिसको मोनिस्टिक थ्योरी कहा जाता है, उसमें और आप में कोई भी फ़र्क नहीं है।
हम्म हम्म।
आपके और इसके बीच में सिर्फ एक चीज़ का फ़र्क है, उसका नाम है संसार। इस वर्ड को संसार बोलते हैं जिसमें आप रह रहे हैं, लेकिन इस संसार का मीनिंग होता है इल्यूज़न, यानी कि मेरे और इसके बीच में, इस कप और मेरे के बीच में एक चीज़ कॉमन है कि ये ये मैटर है, मैटर के अंदर मॉलिक्यूल है, मॉलिक्यूल के अंदर एटम है, ये पद आई मीन मैटर है, मैटर के अंदर मॉलिक्यूल है, मॉलिक्यूल के अंदर एटम है, एटम के अंदर इलेक्ट्रॉन है, और इलेक्ट्रॉन नहीं है वो एनर्जी है। मैं एक मैटर हूँ, मैटर के मैं मॉलिक्यूल का बना हुआ, मॉलिक्यूल के अंदर लास्ट में एटम है और एटम के अंदर एनर्जी है। तो हम दोनों यहाँ पर एक हैं। लेकिन अब जो है संसार ये है कि वो एनर्जी और मेरी एनर्जी दोनों कहाँ से छुप गई।
हम्म।
ये एक कप की आइडेंटिटी लिए बैठा है और मैं एक आदमी की आइडेंटिटी लिए बैठा हूँ, इसे हम संसार कहते हैं।
हम्म। ह्यूमन बीइंग की।
ये इल्यूज़न है, ये थोड़े दिन बाद ये टूट टाट के मिट्टी में मिल जाएगा, एनर्जी अलग हो जाएगी, उसी तरह से मैं भी हो जाऊंगा। तो बेसिकली हमें ये समझना होगा कि जब हम law of attraction की बात करते हैं तो मेरी एनर्जी उस परम एनर्जी के साथ कितना कनेक्ट रखी हुई, कनेक्शन रखे हुए है।
हम्म।
फॉर एग्जाम्पल, जब भी मेरे अंदर एक एनर्जी है, वो वही एनर्जी है जो बाहर की एनर्जी है, जो इस यूनिवर्सल की एनर्जी है, जिसको हम I mean awaken the God of miracle में यूनिवर्सल इंटेलिजेंस कहते हैं। ये इसकी खास बात होती है, इसमें सित सत चित आनंद होता है। अगर आप कभी भी पढ़ेंगे महापुरुषों को तो वो हमेशा कई बार नमस्कार नहीं करते, वो एक दूसरे को कहते हैं सच्चित आनंद, सच्चिदानंद। तो नाम बनाया हुआ है सच्चिदानंद। सो सत का मतलब होता है अल्टीमेट एग्जिस्टेंस, यानी कि ये जो एनर्जी है हर जगह है, ये यहाँ पर भी है, मेरे अंदर भी, सब जगह ये एनर्जी है। इसको हम एकल सिद्धांत कहते हैं कि everything is made up of this energy, ठीक है ना। दूसरा है चित्त। चित्त का मतलब है इसमें एक कॉन्शियसनेस है। जैसे यहाँ पर अगर नीम का पेड़ बोओगे तो नीम का पेड़ लगेगा, आम का पेड़ बोओगे तो उस पर आम लगेंगे, और आम के पेड़ को पता है कि इसका साइकिल कब आएगा, और दूसरे आम के पेड़ को भी पता है साइकिल कब आएगा।
सर आज सारी दुनिया law of attraction को लगा रही है पैसे के लिए कि उसे अच्छा पैसा पैसा आ जाए उसकी लाइफ में या उसको बहुत अच्छा करियर मिल जाए या उसको बड़ा घर मिल जाए। तो इन चीज़ों के लिए लोग law of attraction को यूज़ कर रहे हैं। तो ये अगर हमें रियल मायने में एक सही तरीके से चाहिए तो उसके लिए क्या किया जाए?
सबसे पहली चीज़ है कि आप किसी भी चीज़ को मांगने के हक रखते हैं, नंबर एक।
जी।
पहली चीज़ है आप किसी भी चीज़ को पाने का हक है आपको, इसमें कोई गलत बात नहीं है। आपको अच्छा मकान भी चाहिए, पैसा भी चाहिए, सेहत भी चाहिए, रिश्ते भी चाहिए, सब कुछ सब कुछ चाहिए और लेना भी चाहिए। कहते हैं ना कि राजा ही धरा को भोगता है, यानी कि आप राजा बनकर रहे हैं और ये यूनिवर्स आपको देने को तैयार है, ठीक है ना।
हम्म।
लेकिन यहाँ पर आपको ये समझना होगा कि अपनी एनर्जी और उस एनर्जी के बीच में आपका कितना सिंक्रोनाइजेशन है, एक रूपता है। फॉर एग्जाम्पल आपने कभी उसको देखा ईसीजी को, जब पेशेंट जो हार्ट का होता है तो उसमें ऐसा होता है कि एक बेस लाइन है, तो एक बार ऊपर जाएगा और टक टक करे, एक बार नीचे जाए, टक टक दो बार, ठीक है ना।
हम्म। हार्ट की ऊपर नीचे जाती हम्म। जी।
तो एक एक उसमें रिदम होता है, यानी कि उसमें एक वाइब्रेशन है, उसमें एक तरंग है ऊपर नीचे जाने की, और एक उसमें इंफॉर्मेशन है कि यह आदमी ठीक है।
जी। हम्म। जी। बिल्कुल।
और अगर उसका ऐसे होने लगे तो अभी वाइब्रेशन तो है पर इंफॉर्मेशन बदल गई।
जी।
तो तीसरा यह है कि वो फ्लैट लाइन आ जाए अगर किसी की गलती से तो डेड है।
डेड।
तो यानी कि अब ना तो इसमें वाइब्रेशन है और ना ही कोई इन्फॉर्मेशन रही।
हम्म। हम्म।
अब ये इन्फॉर्मेशन है कि नो इन्फॉर्मेशन इज़ देयर.
हम्म। हम्म।
तो यानी कि अब समझने की कोशिश करिएगा, जब हम एनर्जी की बात करते हैं तो एनर्जी में दो चीज़ होती है हमेशा।
हम्म।
पहली होती है उसमें एक वाइब्रेशन होती है, वाइब्रेशन का एक आयाम होता है, उस फ्रीक्वेंसी में हमेशा एक कितना ऊपर जा रही कितना नीचे जा रही, लहर होती है वो, ठीक है ना।
हम्म।
और दूसरा होता है उसमें एक इंफॉर्मेशन होती है।
हम्म।
अगर आपके अंदर पास्ट में इतने पेनफुल मेमोरी पड़ी है, आपके पास घृणा पड़ी है, लोगों के प्रति रंजिश पड़ी है, आपके अंदर हमेशा एक गेम चल रहा है, ठीक है ना। मैं बहुत सारे लोगों को जानते हैं ना मैं, हम तो, ठीक है ना, कि बाहर तो वो दिखाते हैं कि जी बहुत ही बड़े वो आई मीन साधु हैं या फिर अच्छे ट्रेनर हैं, और अंदर गेम चल रहा है गलत।
हम्म। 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 हम्म।
तो यानी कि उनकी एनर्जी तो कुछ और कह रही है, ठीक है ना।
हम्म। हम्म।
और वो फिर कहते हैं कि अब हम law of attraction से चीज़ों को अच्छा लेंगे। भैया आप वही तो अट्रैक्ट करोगे जो आप जैसे हैं, लाइक अट्रैक्ट्स लाइक।
हम्म।
तो अगर आप बड़ा मकान चाहते हैं तो अपनी बड़ी सेल्फ इमेज बनाइए, बड़ी वर्दीनेस लाइए, अपने आप को क्लीन करिए और बड़े घर का जो पर्पज है उसको तय करिए।
हम्म। हम्म।
ये नहीं कि सेल्फिशनेस के लिए चाहिए।
हम्म। मतलब आपका मतलब है सर कि ये आप चीज़ें अपनी लाइफ में अगर रियल मायने में लाना चाहते हैं तो इसके लिए आपको अंदर से भी उतनी ही प्योरिटी लानी होगी कि
पूरी आप अंदर ही याद रखिएगा, आपका Subconscious Mind आपके रेटिकुलर एक्टिवेटिंग सिस्टम के थ्रू ही तो जुड़ता है, आई मीन उस एनर्जी के साथ। आपके अंदर कुछ और वो थोड़ा ही है भाई, आपके माइंड की जो फ्रीक्वेंसी है वो आपका रेटिकुलर एक्टिवेटिंग सिस्टम पकड़कर आपके फोकस को और आपकी इंफॉर्मेशन को ईथर के द्वारा लोगों तक या अपॉर्चुनिटी तक पहुंचाता है आपको। ये तो लॉ ऑफ सक्सेस में लिखा हुआ है। तो आप अपने अंदर काम करना शुरू करिए, अपने पर्पज़ को, अपनी लैंड आई मीन आइडेंटिटी को, अपनी वैल्यूज़ को, अपने बिलीफ सिस्टम को, अपनी ओवरऑल सोच को। और उसमें ये नहीं होना चाहिए देखिए, सिंपल सी बात है, आप law of attraction को एक चीज़ समझ ले सभी लोग। मान लेते हैं एक फादर है, एक बच्चा है, और फादर कहता मैं मैं आज आज मार्केट में जा रहा हूँ, और बच्चा धीरे से उसे कहता है पापा मुझे ये बुक बुक चाहिए, और वो इधर उधर काम करता हूँ ठीक है ठीक है ना। लेकिन अब वो बच्चा एक सर्टेनिटी में जीता है कि ये किताब आ जाएगी, आज नहीं तो अगली बार या कल तक आ जाएगी या इस बार आ जाएगी। अब वो सर्टेनिटी में जीता है। एक जिज्ञासा को रखकर आप जब सर्टेनिटी में जीते हो तो आप इसे ग्रेटि इस सर्टेनिटी को ग्रेटिट्यूड कहा जाता है। यानी कि जब आपको मालूम है कि अमेजोन पर मैंने पैसे डाल दिए हैं और मुझे ये किताब मंगानी है, तो आपको पता है कि एक नहीं दिन, दो या तीन दिन में ये आ जाएगी। उसी तरह से जब आप कोई भी ड्रीम क्रिएट करते हैं यूनिवर्स में, और उसका एक एक बड़ा पर्पज़ होता है उस चीज़ को पाने के लिए कि भाई मैं पैसा इसलिए चाहता हूँ कि मुझे अस्पताल बनाना है, मुझे बढ़िया लाइफ देनी है लोगों की, अपनी भी लाइफ बढ़िया करनी है, अपनी लाइफ को बढ़िया करके बाकी लोगों के मुझे काम आना है, यानी कि ग्रोथ भी है, कंट्रीब्यूशन भी है, तो यूनिवर्स आपकी बात को सुनेगा। लेकिन आप ये कभी नहीं कहेंगे कि ये कल ही होना चाहिए। वो अभी तो फादर मार्केट में जाएगा, हो सके इस बार किताब ना हो, इस बार उसके बाद पैसे ना हो, पर आपको सर्टेन होना है कि ये किताब आएगी ज़रूर, तो कई बार लेट भी हो जाएगा।
हम्म।
तो उसी तरह से ये यूनिवर्स आपके लिए काम करता है। जैसे ही आप कुछ भी चीज़ मांगते हैं तो वो चीज़ आपकी लाइफ में तैयार होना शुरू हो जाती है। इसे हम क्वांटम रियलिटी भी कहते हैं।
या और सर इसका मतलब ये हुआ कि अगर हमें अपनी लाइफ में law of attraction को लेकर आना है तो सबसे पहले एक प्योरिटी चाहिए, फिर हमारी इंटेंशन अच्छी होनी चाहिए और हमारी उसके साथ में इंटेंसिटी मतलब चाहिए।
हाँ, जितना इसकी इंटेंसिटी होगी कि भाई मुझे ये चीज़ क्यों चाहिए, यूनिवर्स पूछेगा। मान ले आता है आप छोटे से बच्चे हैं या आपका छोटा सा बच्चा है, वो कहने लगा मम्मी मुझे तो एक पिस्तौल चाहिए, तो आप हंसेंगे ना पहले, भाई इसे पिस्तौल क्यों चाहिए?
जी।
तो यूनिवर्स भी ऐसे ही हंसेगा कई बार आपके गोल से कि आपकी आपकी उम्र तो आठ साल है, पिस्तौल क्यों मांग रहा है तू, ठीक है ना।
सही बात है। जी।
वो कहेगा मैं तो वो आई मीन सीमा पे जाऊंगा, दुश्मन का वो करूंगा, तो हंस पड़ेंगे।
जी।
याद रखिएगा यूनिवर्स भी आपकी बात को कई बार हंसता ही है कि आप मांग क्या रहे हैं, खुद को क्वालिफाई नहीं किया आपने, खुद को तो क्वालिफाई तुम्हें करना होगा ना, उसे भी कोई और ही क्वालिफाई करेगा।
जी। जी। जी।
यूनिवर्स तो देने को तैयार है, लेकिन पहले आप क्वालिफाई करिए, यानी कि वो इंटेंसिटी क्रिएट करिए कि मुझे क्यों चाहिए, तभी तो आपको क्वालिफाई करेंगे तो नेचुरली फिर आप क्वालिफाइड होकर ही तो चीज़ों को लेंगे।
जी।